चेहरे पर जब किसी भी तरीके के दाग धब्बे होते हैं या pigmentation होती है, pigmentation हमारी स्किन में जब हो जाता है तो मेलानिन का जो प्रोडक्शन होता है वो बढ़ जाता है। जिस जगह पर हमारी स्किन में वो मात्रा बढ़ती है उस जगह पर हमारा जो चेहरे का कलर है वो बदल जाता है और उसी जगह पर हमारी स्किन पर pigmentation, melasma, dark spot की प्रॉब्लम हो जाती है। तो इन सबसे आप कैसे घर पर निजात पा सकते हैं, मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ सिर्फ दो स्टेप जो कि आपको करने हैं और इन सब चीज़ों से आपको छुटकारा मिलेगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ उसे ट्राई ज़रूर कीजिए। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक चम्मच दही। यहाँ पर मैं हंग कर्ड का यूज़ कर रही हूँ, इसका पानी निकाल के तब मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा टर्मरिक। मैं यहाँ पे वाइल्ड टर्मरिक यूज़ कर रही हूँ, आपको वही यूज़ करना है। इसके बाद एक चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ शुगर। अगर आपकी चीनी मोटी है थोड़ी सी तो उसको हल्का सा क्रश कर लीजिए, उसके बाद ऐड कीजिए। फिर मैं यहाँ पे ऐड करूँगी लेमन, एक हाफ़ लेमन को यहाँ पे आप पूरा स्क्वीज़ कर लीजिए। अब जो है इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमारा pigmentation, एक्ने और स्किन की ब्राइटनिंग बढ़ाने वाला स्क्रब बनकर रेडी है। अब जो है हम इसे स्क्रब करेंगे। सबसे पहले इसे अप्लाई करना है अपने पूरे फेस पर। जो हमने इसमें लेमन डाला था वो खाली हो चुका है, उसी में ये स्क्रब आधा भर के उससे हम सर्कुलर मोशन में बहुत ही जेंटली हाथों से स्क्रब करेंगे। अब जो है दही और शुगर दोनों ही इंग्रेडिएंट आपकी डेड स्किन को बहुत ही अच्छे से रिमूव करते हैं। शुगर में होता है ग्लाइकोलिक एसिड जो आपकी ऊपरी जो स्किन होती है जिसमें बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है उसे रिमूव करती है। लैक्टिक एसिड जो दही में होता है वो आपके डार्क स्पॉट, पिंपल्स की प्रॉब्लम को दूर करता है। अब जो है यहाँ पे स्क्रब करने के बाद आप इसे पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद जो है आप ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। अब बनाते हैं अपना पैक, जिसके लिए एक आलू लेंगे, उसका जूस निकाल लेंगे। अब जो है एक बाउल में हम लेंगे मुल्तानी मिट्टी एक चम्मच, थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे वाइल्ड टर्मरिक। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ लेमन जूस और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने पटेटो जूस निकाला था उसको। जितना इसे मिक्स करने के लिए लगेगा आप उतना पटेटो जूस ऐड कीजिए। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करिए और ये हमारा पैक बनकर रेडी है। मुल्तानी मिट्टी गर्मियों में आपकी स्किन के लिए रामबाण काम करता है। मुल्तानी मिट्टी, आलू जब दोनों मिल जाते हैं तो आपकी स्किन कितनी भी डैमेज हो, पिगमेंटेड हो, वो सारे रिमूव होते हैं। डार्क पैचेस हो गए हैं आपकी स्किन में वो अच्छे से रिमूव होते हैं। ऑयली स्किन की प्रॉब्लम है वो नहीं होती, या बहुत ज़्यादा आपके पिंपल्स हो रहे हैं तो वो नहीं होते, काफ़ी हद तक वो कम हो जाते हैं। डे बाय डे आपकी स्किन ग्लोइंग होती है, निखार आता है आपकी स्किन में। एंड अगर आपको लेमन से एलर्जी है तो आप इस पूरी रेमेडी में जो है लेमन को स्किप कर सकते हैं।
अब जो है इसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई करना है, नेक पे भी अप्लाई करना है। उसके बाद जब ये सूख जाएगा तब आप इसे ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। हफ्ते में इसको आप तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं और जो मैं आपके साथ स्क्रब बता रही हूँ आप उसे हफ्ते में एक बार इस्तेमाल करें अच्छे रिज़ल्ट के लिए। लास्ट में मैं यहाँ पे बना रही हूँ एक टोनर जिसे आपको लास्ट में अप्लाई करना है। ये जो टोनर मैं आपको बता रही हूँ सुबह शाम दो टाइम आप इसको इस्तेमाल करें। इसके लिए मैं ले रही हूँ एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर, जो आपकी स्किन के पोर्स को डीपली क्लिनस करेगा, उनको टाइटन करेगा। साथ ही साथ अगर आपकी स्किन में pigmentation की प्रॉब्लम है वो नहीं होती है, आपकी स्किन में निखार भी आता है। एक चम्मच ए सी वी तो पाँच से छः चम्मच रोज़ वाटर की यहाँ पे ऐड करना है। इन्हें मिक्स करके कॉटन की हेल्प से आप इस तरीके से लास्ट में इसे अपने पूरे फेस पर, नेक पर अच्छे से अप्लाई कीजिए। उसके बाद टैप टैप करते हुए अपनी स्किन में एब्जॉर्ब होने दीजिए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आई होप आप इस रेमेडी को ट्राई ज़रूर करेंगे और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। सो मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।